नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपको अपने YouTube channel sandhyya humanist में। आज हम बात करेंगे kanya sumangala yojana के बारे में, जिसमें उत्तर प्रदेश सरकार ने बेटियों के लिए मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana शुभारंभ हो गया है। सरकार ने इस योजना के लिए बारह सौ रुपये का बजट आवंटित किया है। मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के लिए ऑनलाइन पोर्टल तैयार किया गया है, जिसमें आठ हजार आवेदक जिन्होंने पहले आवेदन किया था उन्हें फिर से ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने महिलाओं और बच्चियों के समग्र विकास के लिए कई योजनाएं बनाई हैं, जिसमें जिस जिसमें से एक मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana है। इस योजना के अंतर्गत बच्चियों के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य भ्रूण हत्या रोकना है और लोग लड़कियों को बोझ ना समझे। मुख्यमंत्री जी ने 8 फरवरी 2019 को इस योजना की घोषणा की। इस योजना के तहत राज्य सरकार बेटी के जन्म से विवाह तक वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। इस योजना का कुल बजट 1200 करोड़ रुपए है। योगी सरकार kanya sumangala yojana के अंतर्गत सभी लड़कियों के नाम से एक बैंक खाता खोलेगी। इस खाते में नियमित अंतराल पर राशि जमा की जाएगी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य यह है कि लड़कियों को आत्मनिर्भर बनाना है और बड़े होकर अपना भविष्य बेहतर बना सके। लाभार्थियों को डीबीटी के माध्यम से प्रोत्साहित राशि प्रदान की जाएगी। इस योजना के तहत सरकार ने छह चरण बनाए हैं, जिसमें से बच्चियों के जन्म से शादी तक का आर्थिक मदद की जाएगी। मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के चरण क्या क्या हैं हम आपको बता देते हैं। मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के छह चरण लागू किया जाएगा, जिसमें से पहली है, पहली श्रेणी में आता है एक जनवरी एक अप्रैल 2019 को यह उसके बाद जन्म लेने वाली बालिका को दो हजार रुपये का लाभ होगा। द्वितीय श्रेणी में बालिका जो पूर्ण टीकाकरण प्राप्त कर चुकी है और जिसका जन्म एक चार दो हजार अठारह से पहले नहीं हुआ है, उस एक हजार रुपये एक समय का लाभ दिया जाएगा। तृतीय श्रेणी में वह आएंगे जिनका चालू शैक्षणिक वर्ष के दौरान कक्षा एक में दाखिला लेने वाली बालिका को दो हजार रुपये का लाभ होगा। चतुर्थ श्रेणी में वह आएंगे जिन्हें चालू शैक्षणिक वर्ष के दौरान कक्षा छः में दाखिला लेने वाली बालिका को दो हजार रुपये एक माह के साथ लाभान्वित किया जाएगा। पांचवी श्रेणी में वह आएंगे जिन्हें चालू शैक्षणिक वर्ष के दौरान कक्षा नौ में दाखिला लेने वाली बालिका को तीन हजार रुपये का लाभ होगा। और छठवीं श्रेणी में जो लड़की कक्षा दस या बारह पास कर चुकी है और उसने स्नातक डिग्री चालू शैक्षणिक वर्ष में कम से कम दो साल में प्रमाणित डिप्लोमा कोर्स में दाखिला लिया है, उसे पाँच हजार रुपये का लाभ मिले। इसके लिए जो kanya sumangala yojana के लिए पात्रता क्या है, इसको हम आप इसके बारे में हम आपको बता देते हैं कि उसके लिए क्या क्या आपको चाहिए होगा। तो उसमें जो लाभार्थी हैं उसका परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी होना चाहिए तथा उसके पास अस्थायी निवास प्रमाण पत्र हो, जिसमें ration card, Aadhaar card, voter ID, जो बिजली बिल होता है वह और टेलीफोन बिल मान्य किया जाएगा। तो यह होना अनिवार्य है। लाभार्थी का पारिवारिक वार्षिक आय अधिकतम तीन लाख हो और नेक्स्ट है, एक परिवार की अधिकतम दो बच्चियों को योजना का लाभ मिलेगा। अगर इससे ज़्यादा होंगी तो नहीं मिलेगा, एक या दो बच्चियों को लाभ मिलेगा। महिला को दूसरे प्रसव से जुड़वा बच्चे होने पर तीसरी संतान के रूप में लड़की को भी यह योजना लाभ मिलेगा। अगर अगर पहले से उसके एक बच्चा है और बाद में उसको दूसरा जुड़वा बच्चे हो जाते हैं तो उसको भी यह लाभ, अगर लड़की है तो उसको यह लाभ मिलेगा। यदि किसी महिला को पहले प्रसव से बालिका है और दूसरे प्रसव से दो जुड़वा बच्चियां ही होती हैं तो केवल ऐसी अवस्था में ही तीनों बालिकाओं को लाभ अनुमान मान, माना जाएगा। परिवार की जैविक संतानों में परिवार की जैविक संतानों और विधिक रूप में गोद ली गई संतानों को सम्मिलित करते हुए अधिकतम दो बालिकाएं इस योजना की लाभार्थी होंगी। मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के लिए आवश्यक दस्तावेज। लाभार्थी के पास अस्थायी निवास प्रमाण पत्र हो जिसमें ration card, Aadhaar card, voter पहचान पत्र, विद्युत, टेलीफोन बिल मान्य होगा। आय प्रमाण पत्र, बेटी का जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए। जब बेटी अगली कक्षा में जाए तो उस कक्षा के दस्तावेज की जरूरत होगी। ना बच्ची के नाम का बैंक अकाउंट की जरूरत होगी जिससे उसकी राशि उसके अकाउंट में आ सके। नियम व शर्तें क्या हैं इसमें, इसको जान लेते हैं हम। आपको एक वैध नंबर देना होगा जो वर्तमान में चालू हो। आवेदक द्वारा दिए दस्तावेज वैध होने चाहिए। यदि कोई दस्तावेज सूचना गलत पाई गई तो पूरा आवेदक खारिज कर दिया जाएगा। यदि एक ही बालिका का डुप्लीकेट आवेदन पाया जाता है तो उसके सारे आवेदक निरस्त कर दिए जाएंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको सरकारी योजनाओं के बारे में भी बताती रहूंगी और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इसे शेयर करना ना भूलिए ताकि इसके उत्तर प्रदेश सरकार जो जो स्कीम निकाले उसके बारे में लोगों को पता चल सके और उसका यह लाभ उठा सके। धन्यवाद।